हे व्हाट्सअप गाइस, क्या हाल चाल है? क्या आपकी डिवाइस में यानी कि आपके iPhone में iOS 17 update आने के बाद आप लोगों का यहाँ पर जो battery drain इश्यू है वो इंक्रीज हो गया है? तो आज की इस वीडियो में काफी कमाल की टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाला हूँ, जिसकी मदद से गाइस आप अपने कोई भी iPhone में जिसमें iOS 17 आया है उसमें battery drain इश्यू का जो प्रॉब्लम है उसको फिक्स कर सकते हैं। Hey guys, I am Rushiraj और आज की इस वीडियो में सारी बातें बताने वाला हूँ आपके iPhone battery health को लेके। तो उससे पहले मेरे को आप कमेंट करके बता दीजिए अभी आपके डिवाइस में कितना battery health रिमेनिंग है। मेरे पास जो डिवाइस है वो है iPhone 14 प्लस और एक साल होने को आया है और अभी भी 97% मेरा battery health है वो देखने को मिलता है। तो आपका कौन सा iPhone है और अभी कितना बैटरी है वो मेरे को आप कमेंट करके बता दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। अब यहाँ पर iPhone में नया iOS 17 इंस्टॉल करने के बाद काफी सारी कमेंट मेरे को मिल रही है हमारे ट्विटर पर, हमारे यहाँ पर वेबसाइट पर और यूट्यूब पर भी कि battery drain का इश्यू है वो काफी इंक्रीज हो गया है, तो उसको कैसे फिक्स करना है आइए वन बाय वन सभी फीचर्स बताता हूँ जिसको आपको टर्न ऑफ करना है और कुछ फीचर्स को आपको टर्न ऑन करना है। तो सबसे पहले फीचर्स की बात करते हैं जो कि वो है स्टैंड बाई मोड। जी हाँ गाइस, डेफिनेटली iOS 17 में एक नया ऑप्शन देखने को मिला है जो कि आपके लॉक स्क्रीन को यहाँ पर स्मार्ट विजेट में कन्वर्ट कर देता है, जो कि वो है स्टैंड बाई। अगर इसको आप यूज नहीं करते हैं तो डेफिनेटली टर्न ऑफ कर दीजिए। अब क्यों? क्योंकि गाइस जब भी आप अपने फोन को चार्जिंग में लगा के कुछ इस तरह का हॉरिजॉन्टल पोजीशन में रखते हैं, अगर आपके पास प्रो डिवाइस का कोई फोन है जैसे कि 14 प्रो, 15 प्रो या कोई और, तो यहाँ पर क्या होगा, आपका जो यहाँ पर battery health है वो ड्रॉप होने का चांसेस और इंक्रीज हो जाएगा और आपके यहाँ पर जो फोन है वो हीटअप का भी इश्यू देखने को मिला है। तो डेफिनेटली अगर स्टैंड बाई मोड को यूज नहीं करते हैं तो इसको ऑफ कर दीजिए। अगर करते हैं तो यहाँ पर आपको नाइट मोड को डेफिनेटली एनेबल कर देना है, जो कि गाइस आपके आई स्ट्रेन को और यहाँ पर बैटरी बैकअप को यहाँ पर इंप्रूव कर सकता है। बात करें नेक्स्ट इंप्रूवमेंट की, जो कि वो आप लोगों को देखने को मिल जाता है, वो है अपने iPhone में नए आए हुए इंटरैक्टिव विजेट्स। यहाँ पर गाइस आप अपने iPhone में किसी भी एप्लीकेशन, किसी भी विजेट को यहाँ से इजीली एक्सेस कर, कर सकते हैं, चाहे वो अपना म्यूजिक प्लेयर हो, चाहे कोई थर्ड पार्टी ऐप विजेट है, उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो इसकी मदद से क्या होगा गाइस, आपका बैकग्राउंड में जो डेटा है वो खर्च होने लगेगा। जैसे कि यहाँ पर मान लीजिए मैंने यहाँ पर विजेट को ऐड करके रखा है, वो है एप्पल मैप। अब यहाँ पर बार बार क्या करेगा, बैकग्राउंड से फेच करेगा मेरा राइट now location कौन सा है, कहाँ पर मैं हूँ। तो उसकी मदद से गाइस आपका battery drain और भी यहाँ पर ड्रॉप हो सकता है। तो वो ना हो इसके लिए अननेसेसरी जो भी विजेट आपके डिस्प्ले पर आए हुए हैं उसको लॉन्ग प्रेस कीजिए और यहाँ पर टैप कर दीजिए रिमूव विजेट। सो आपका जो विजेट है वो यहाँ से हट जाएगा, तो वो भी आपका यहाँ पर इंप्रूवमेंट करेगा। अब उसके बाद गाइस आप लोगों को एक फीचर को ऑफ करना है जो कि वो है लोकेशन एंड सर्विस। अब वो कहां पर मिलेगा, यहां पर जाएंगे आप अपने iPhone की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आप लोगों को टैप करना है प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, जाना है लोकेशन सर्विस में। तो यहाँ पर काफी सारे लोकेशन जो ऐप है वो आपका एक्सेस करता है। iOS 16 से 17 पर स्विच करने के बाद आपका जो डिफॉल्ट डिवाइस का जो सेटिंग है वो अनेबल हो जाएगा। पर यहाँ पर काफी सारे ऐप ऐसे भी होगी जो कि अननेसेसरी गाइस आप लोगों का यहाँ पर एक्सेस है लोकेशन का वो एक्वायर करेगी।
तो जो नहीं चाहिए उसको आप नेवर भी कर सकते हैं। अगर किसी भी ऐप का लोकेशन अनेबल नहीं करना है तो सिंपल सा इसको ऑफ कर दीजिए और यहाँ पर लिखा हुआ टर्न ऑफ तो यहाँ पर टैप कर देना है। तो डेफिनेटली आपका बैकग्राउंड का जो सारा लोकेशन सर्विस है वो यहाँ पर किल हो जाएगा और आपका गाइस यहाँ पर बैटरी इंप्रूवमेंट है वो 99% है वो यहाँ पर इंक्रीज होगा। तो डेफिनेटली इस फीचर को टर्न ऑफ कर दीजिएगा। अब यहाँ पर एक और इंप्रूवमेंट आप लोगों को देखने को मिल सकता है अगर आप अपने iPhone में डार्क मोड को यूज करते हो तो। Definitely most of iPhone users dark mode को यूज करते हैं, बट ये तो गाइस आपके प्रीफर पर है कि आपको कौन सा मोड अच्छा लगता है और कौन सा सही लगता है। अगर यहाँ पर आप लाइट मोड यूज करते हैं तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, बट काफी सारा आपका बैटरी ड्रॉप का इश्यू है वो इस लाइट मोड की वजह से देखने को मिल सकता है। अगर आप डे टू डे लाइफ में लाइट मोड यूज करते हैं तो मैं रिकमेंडेड करता हूं एक दिन आप यहाँ पर डार्क मोड यूज करें और चेक कीजिए क्या आप लोगों को यहाँ पर टू टू थ्री परसेंटेज का जो इंप्रूवमेंट है वो देखने को मिलता है या फिर नहीं। अब इसके बाद मोस्ट कॉमन इश्यू होता है जो कि iOS 17 में आने के बाद सब लोगों को अनेबल हो गया होगा। डेफिनेटली मेरे को पता है आपको क्या करना है, जाना है iPhone के सेटिंग में, जाना है जनरल, एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा वो है बैकग्राउंड ऐप रिफ्रेश। अब वो क्या है गाइस, बार बार आपकी जो एप्लीकेशन है उसको बैकग्राउंड से फेच करेगा, उसका डेटा इंटरनेट से कंज्यूम करेगा और आप लोगों को नया नया अपडेट है जैसे कि इंस्टाग्राम की फीड, इंस्टाग्राम की रील्स वो फेच करता ही रहेगा। तो आपके यहाँ पर काफी सारा battery drain है वो हो सकता है। तो डेफिनेटली गाइस आपको क्या करना है, बैकग्राउंड ऐप में जाना है। बाय डिफॉल्ट आपकी डिवाइस में वाईफाई एंड सेल्यूलर पर टैप होगा, तो क्या करना है, सिंपल सा जाके ऑफ बटन पर टैप कीजिए और आपका गाइस battery drain का इश्यू 99% इसी ऑप्शन की मदद से फिक्स हो ही जाएगा। और वैसे ही सेटिंग रिलेटेड एक फीचर मैं आपको बताना चाहता हूँ जो कि डेफिनेटली आप लोग यूज करते ही होंगे। जब भी आपके iPhone की जो battery health है या बैटरी परसेंटेज है 20% से गाइस अगर आपका iPhone का बैटरी ड्रॉप हो जाता है तो आपको क्या करना है, सिंपल सा जाना है कंट्रोल सेंटर में या फिर सेटिंग में और टर्न ऑन कर देना है low power mode. Definitely guys मैं हर हमेश लो पावर मोड को यूज करता हूं और उसको मैंने सेटअप करके भी रखा हुआ है कि जब भी मैं आउटडोर में जाऊं तो लो पावर मोड ऑन हो जाए, जब भी मैं घर पर आऊं तो लो पावर मोड ऑफ हो जाए। ऐसा कुछ मैंने शेड्यूल लगा के रखा हुआ है। अगर आप चाहते हैं तो कमेंट कीजिए, मैं डेडिकेटेड वीडियो लाऊंगा। तो इससे गाइस आप लोगों का सारा बैकग्राउंड प्रोसेस है वो किल हो जाएगा और आपका battery drain का इश्यू है वो भी फिक्स हो जाएगा। बट इसकी वजह से कुछ यहाँ पर फीचर आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा जो कि वो है जैसे कि म्यूजिक एनिमेटेड एल्बम आर्ट हो गया है, कुछ यहाँ पर लाइव एक्टिविटी है वो यहाँ पर आपको शो नहीं करेगी। तो definitely guys low power mode के कुछ नुकसान भी है और कुछ यहाँ पर आप लोगों को बेहतरीन ऑप्शन भी देखने को मिलता है। अब यहाँ पर काफी सारे iPhone यूजर ऑटो ब्राइटनेस को यूज नहीं करते हैं। अगर यहाँ पर आप चेक करेंगे तो ऑटो ब्राइटनेस में ऐसा कोई फीचर देखने को नहीं मिलता है कि आप डायरेक्टली ऑटो ब्राइटनेस को अनेबल करो, जैसे कि कोई एंड्रॉइड फोन में आता है। तो उसके लिए क्या करना है, सिंपल सा जाना है आपको iPhone के सेटिंग में, यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके आप लोगों को ओपन करना है एक्सेसिबिलिटी।
जाना है डिस्प्ले एंड टेक्स्ट साइज में, स्क्रॉल डाउन करना है, आप लोगों को एक फीचर्स देखने को मिल जाता है जिसका नाम है ऑटो ब्राइटनेस। अगर डिफॉल्ट ही आपके डिवाइस में ऑफ रहेगा तो सिंपल सा उसको ऑन कर देना है, क्योंकि सिग्निफिकेंटली गाइस आपका जो यहाँ पर ब्राइटनेस का परसेंटेज है उसको इंक्रीज डिक्रीज करके आपकी battery health को गाइस यहाँ पर अप टू 5 टू 10% तक इंक्रीमेंट है वो दे सकता है। तो डेफिनेटली इसको अनेबल कर दीजिएगा। अब iOS 16 से iOS 17 पर स्विच करने के बाद काफी सारी ऐसी एप्लीकेशन होगी जो कि आपके बैकग्राउंड में ही रन करती होगी। तो मैं रिकमेंडेड करता हूँ जो भी एप्लीकेशन आपको नहीं चाहिए, जो पुरानी है, तो उसको सिंपल सा यहाँ से आप किल कर दीजिएगा। डेफिनेटली जब आपका रिक्वायरमेंट होगा तब आप ओपन कर ही लेंगे, बट अननेसेसरी iOS 16 में जो ओपन हुआ था ऐप वो आप iOS 17 में आके किल करेंगे तो आपके यहाँ पर बैटरी इंप्रूवमेंट भी देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ गाइस आपको एक और अपडेट देखने को मिलेगा जो कि वो है अपने ऐप स्टोर में काफी सारी iOS 17 की एप्लीकेशन की अपडेट है वो डेफिनेटली आप लोगों को अब मिलना स्टार्ट हो चुकी होगी। तो डेवलपर ने यहाँ पर उसका ऐप को इंप्रूवमेंट कर दिया है, बट आपको अपडेट करना बाकी है। तो सिंपल से जाइए ऐप स्टोर में, नया अपडेट आया है कोई भी एप्लीकेशन का, इसको कर लीजिए अपडेट, तो आपका जो battery drain का इश्यू कुछ ऐप की रिलेटेड होगा तो वो फिक्स हो जाएगा। अब यहाँ पर कोई भी अपडेट आता है, कोई भी बग्स आता है तो उसको सिंपल सा किल करने के लिए आपको फोर्स रिस्टार्ट करना है अपने iPhone को। डेफिनेटली आप यहाँ पर बार बार अपने हर वीक या हर मंथ अपना जो iPhone है उसको एक बार रिस्टार्ट कर दीजिए। एक अच्छी हैबिट है जिसको करने से आपका काफी सारा अनवांटेड जो चीज होगा iPhone के रिलेटेड लेके वो फिक्स हो जाएगा। तो डेफिनेटली कोई इश्यू है तो उसको डेफिनेटली इस फोर्स रिस्टार्ट की मदद से फिक्स कर सकते हैं। अब यहाँ पर गाइस आप लोगों को एक और फीचर को ऑफ कर लेना है जो कि वो है लाइव एक्टिविटी। इंडिया में राइट now कुछ फूड ऐप्स जैसे कि जोमेटो, स्विगी में अवेलेबल है, एप्पल टीवी में अवेलेबल है, तो उस तरह की जो लाइव एक्टिविटी है उसको आप ऑफ कर सकते हैं, जो कि बार बार आप लोगों को शो करती है कि आपका जो फूड है वो कहाँ तक डिलीवर हुआ। अगर आप रेगुलर यूज नहीं करते हैं तो उस पर्टिकुलर ऐप में जाके आप यहाँ पर अलाउ लाइव एक्टिविटी है उसको सिंपल सा ऑफ करके अपना जो battery health है उसको इंप्रूव कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको कुछ सजेशन देना चाहता हूँ जो कि डेफिनेटली आप iOS 17 पर आ चुके हैं तो आपको इंप्रूव हो सकता है, जो कि वो है यहाँ पर ऑटोमेटिक डाउनलोड। अब वो कहाँ पर मिलेगा तो गाइस ऑटो डाउनलोड है वो आप लोगों को ऐप स्टोर और अपने iOS 17 के जो अपडेटेड ऐप है वहां पर देखने को मिलता है। सिंपल सा जाएंगे आप अपने एप्पल के सेटिंग में, जाएंगे ऐप स्टोर में, तो एक सेक्शन आप लोगों को देखने को मिलेगा वो है ऑटोमेटिक डाउनलोड। राइट नाउ यहाँ पर जो मेरा लो पावर मोड ऑन है तो इसकी वजह से ये जो ऑप्शन है वो ऑफ हो गया। अगर यहाँ पर मैं स्क्रॉल डाउन करके लो पावर मोड को टर्न ऑफ करूंगा तो ये फीचर है वो बाय डिफॉल्ट अनेबल हो जाएगा। अब यहाँ पर आपकी डिवाइस में डेफिनेटली मेरे को मालूम ही है ये ऑन ही होगा, तो क्या करना है, ऐप डाउनलोड को ऑफ कर देना है, ऐप अपडेट को ऑफ कर देना है और ऑटोमेटिक डाउनलोड को भी ऑफ कर देना है, जिसकी मदद से आपका जो बैकग्राउंड की जो सारी प्रोसीजर है डाउनलोडिंग ऐप स्टोर की वो यहाँ पर किल हो जाएगी और आपका अनवांटेड डेटा भी खर्च नहीं होगा और आप लोगों का battery drain है वो during the night period of time वो काफी सेव होने वाला है। वैसा ही एक फीचर आप लोगों को ऑफ कर लेना है जो कि वो आप लोगों के जनरल में मिल जाएगा सॉफ्टवेयर अपडेट में, वो है ऑटोमेटिक अपडेट। सिंपल से यहाँ पर टैप करेंगे तो बाय डिफॉल्ट ये भी अनेबल होगा, तो सिंपल सा iOS update को ऑफ कर देंगे तो आपका iOS update automatic install और ऑटोमेटिक डाउनलोड दोनों ऑफ हो जाएगा, जिसकी मदद से भी गाइस टुडे नाइट ऐसा कुछ आपको मैसेज आता है कि अपडेट हो जाएगा, वो सब कुछ यहाँ पर स्टॉप हो जाएगा और आपकी डिवाइस में काफी अच्छा battery health है वो इंप्रूव होगा। आई होप गाइस काफी सारी ये प्रोसीजर करने के बाद आप लोगों का iOS 17 का जो battery health है वो इंप्रूव होने ही वाला है। मेरे को आप कमेंट करके बता दीजिए आपकी डिवाइस में अभी राइट नाउ कितना परसेंटेज battery health रिमेनिंग है और आप लोगों को क्या अभी राइट नाउ यहाँ पर iOS 17 में battery health का कोई इश्यू देखने को मिला है या फिर नहीं। चलिए गाइस मिलते हैं अगले iOS 17 के वीडियो में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।